Hello students, today we will discuss about exercise 3.3 of NCRT Mathematics class 6 The name of the chapter is Playing with Numbers सबसे पहले हमें इस exercise को पढ़ने से पहले Divisibility Rules पता होने चाहिए और वो main main number जो है आपकी class के according 6th class के according जैसे 2 का Divisibility Rule है 3 का Divisibility Rule है 4 का Divisibility Rule है और 6 और 8, 9 and 11 तो इन सब numbers के Divisibility Rules आपको पता होने चाहिए अब बात ही हमारे mind में सबसे पहले question आता है कि Divisibility Rule हम पाड़ी क्यों रहे है हम direct divide क्यों नहीं कर रहे है तो real में होता है कि हमारी daily line में कई number जो होते हैं वो बहुत सारे लंबे-लंबे number होता है जैसे मैं एक जामपल के तौर पर यहां पर लिखना हूं कि अगर मैं आपको बोल दूँ 51426732 अब यह 2 से डिवाइड है या नहीं तो अगर आपको Divisibility Rule बताओगा तो आपको डिविजिबिटी रूल नहीं पताओगा तो आप क्या करोगा इसको पूरा क्या करते हैं चैक करें कि ये number हाँ ये तो नमबर डिवाइड होगा है इससे हम पता कर लोगा बिना दिवाइड करें भी हम क्या कहा सकते हैं ये number इससे divisible होगा तो चेक करते हैं शुरू में जब उसके unit digit पे जैसे यह नंबर मैंने लिखा ने एक जामपल 2 की divisibility rule को यह fulfill करता कैसे इसकी unit digit आप right hand side से चाहिए अगर unit digit पे unit digit पे क्या लिखा हो 0 लिखा हो 2 लिखा हो 4 लिखा हो 6 लिखा हो या 8 लिखा हो वो सभी के नंबर के होंगे 2 से divisible होंगे मैंने लास्ट वीडियो में आपको 2 का divisibility rule बताया था वहाँ पे आप समझ सकते हैं और जैसे यहाँ पे लिखा है 5 1 4 0 100 परसेंट है किस से divisible होगा 2 से divisible होगा क्योंकि right hand side से अगर आप देख रहे हो यूनिडिजिट पे क्या आना चीए आपका 0 2 4 6 8 आना चीए और और लिख सकते हैं 5 9 3 5 8 अब 8 आ गया आपे तो यूनिडिजिट पे आपका क्या होगया है यहां पर अपने दो एक्जामपल देगी वाई 3 इप द सम ऑफ द डिजिट्स इज अ मल्टीपल ऑफ थ्री इप द सम ऑफ डिजिट्स इज अ मल्टीपल ऑफ थ्री देन दर नंबर इस डिविजिवल वाई 3 क्या मिनिग है इसका कि आपको अब सभी नंबर में एक ऐसा तो नह इसका कहले का तो यह तो यह तो इस से अलग हो जाता है इससे हम क्या न कर लें इसका इसके according क्या होता आपको सभी जो digits दे रखी अब 3 में थोड़ा अलग rule होगा तो क्या कि आपको जो भी digits दे रखी है 5, 3 और 1 इनको plus कर लेना आपको क्या कर लेना है 5 plus 3 plus 1 अगर ये कितना आगया 5 plus 3 8 plus 1 9 अगर जो इनका sum है अगर sum जो है इनका अगर वो multiple है किसका 3 का multiple है तो क्या होगा पूरा का पूरा नमबर जो 5, 3, 1 है वो 3 से divisible होगा it means कभी भी आपको क्या करना है कोई भी example अगर दे दे तो ये 3 से divisible है या नहीं है तो आपको क्या करना है जो भी number दिया गया उसकी सभी digits को क्या करने प्लस कर लेना है उसको जैसे या प्लस करोगे और जो भी आपका answer आएगा उसको चेक करके देखना आपको अब ये इसके comparison में ये तो easy है ना 3 से divisible करना जैसे 5 प्लस 3 प्लस 1 कर लिए आपने 9 आगया और 3 3 जा 9 होते है तो sum divisible है तो इसके comparison में तो easy हो ना ये इसमें तो आपको चेक करना पड़ेगा तो क्या होगा ये नमबर भी क्या होगा 3 से divisible होगा yes और जैसे मैं बुलो 5-4 प्लस-4 यह नमबर divisible है जा नहीं है तो आपको क्या करना है इन में इन में भी plus कर लेना है 5 plus 4 plus 3 plus 1 कितना अगया 5 plus 4 9 9 plus 3 12 12 plus 1 13 यह नहीं होगा क्योंकि दो सम है डिजिट्स का सभी डिजिट्स का जो सम है वो 3 से क्या है डिविजिवल नहीं है एक एक्जामपल हो लेते हैं यह है 1 4 3 1 3 अब यह है नहीं है रिखते हैं 1 प्लस 4 प्लस 3 प्लस 1 प्लस 3 कितना आता है इनका सम 4 प्लस 1 5 5 प्लस 3 8 प्लस 1 9 9 प्लस 3 12 तो 3 से डिवाइट होता नहीं है इनका डिविजिवल है ना 12 तो है डिविजिवल तो हम क्या लिखेंगे यहां से येस तो 3 का मल्टिपल आगा है तो क्या करना आपको डिविजिट्स को फटा फट से प्लस कर लेने है और आपको चेक कर लेने कि जो समाया वो 3 से डिविजिवल है या नहीं है अगर सम जो उनका है डिविजिवल है 3 से तो आप नंबर में कहा लोगों, Yes, It is divisible by 3 Now, Divisibility by 4 A number with 3 or more digits is divisible by 4 If the number formed by its last two digits is divisible by 4 क्या कहना चाराएं, Example से लेते हैं जैसे आपको मैंने एक number दे दिया 5, 6, 4 एक number जिसमें 3 or 3 से ज्यादा digits होगे तो अगर तू है जैसे मालो मैंने बोल लिए तो नॉर्मली फॉर का मल्टिपल है यह इससे डैक्ट पतासल जाएगा तो फॉर का जो डिविजिबिल्टी रूल है वो थ्री और थी से ज्यादा डिजिट्स जब उसमें होती है तब हम चेक कर लेते हैं तो यहां पर यह लिखा कि उन्हूँ आपको क्या करना है 64 लिखा हुए तो इसके रूल के को जखा लेना है कि यह पॉर से डिविजिब्ल है या नहीं जैसे मालो कि शूर लिखा है शिक्सटी फोर को आप चेक कर सकते हो कैसे फॉर बंजा फॉर तो कितना आ गया है ऑगा आप है शिक्समें से फुर जरूवित नहीं है जैसे में बोलो एक और नम्ब लेते हैं one five three six three two अब चैसे पर जीजिए करना पड़ते हैं तो आपको फूरा नम्बर आपको एसे इसे पड़ेगा लेकिन आप से बस सकते हैं कैसे इसका divisibility rule चेक करके अब क्या करना आपको मैंने बोला था आपको last two digits तो आपको 32 को लहन का लेना है 32 जो आपका first यह last two digits है यहांके right hand side से तो जो 32 है 32 को चेक कर लिजिए आप 4 का multiple है कितने बात है 4 8 जा 32 8 पे जाता है न 4 से तो पूरा का पूरा नंबर भी divisible होगा आप इसको चेक कर सकते हैं yes तो यह आपके 4 का divisibility rule है अब हम पढ़ेंगे divisibility rule of five a number which has either zero or five in its once place is divisible by five आपके पाग कोई एक number है जिसको जैसे मैंने बोल दिया five example five one zero four five यह number दे रखा है मैंने तो five का तो बहुत ज्यादा easy है five मां आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना है जैसे तू में बहुत easy था तो कि उसमें unit digit देखनी पड़ती है five में भी unit digit देखनी पड़ती है आपको क्या देखना आपको हूँ आपके जो unit digit है आपकी last digit है जो right hand side पे जो आपकी आप बोल सकते हैं और right hand side से बोलने तो आप first digit बोल सकते हैं मैं left hand side के according बात कर रहा हूँ जो आपकी last digit है मतलब कि जो right hand side से first पे है तो यह जो five है अगर यहाँ पे जो unit digit है यहाँ पर अगर five लिखाओ या zero लिखाओ तो हम बोलेंगे यह divisible है आपको पूरा number divide करके चेक करने की ज़रूत नहीं है जैसे मैंने बोलो six three two zero यह five से divisible है क्योंकि unit digit पे क्या है unit digit पे क्य जीर लिखी हुए तो यहाँ पे क्या लिखी हुए zero और इस question में क्या लिखी है और जैसे मैं यह बोलू five nine one three क्या यह five से divisible है तो आप directly बोल सकते है no it is not divisible by five because in unit place there is no five और zero now divisibility rule of six if a number is divisible by two and three both then it is divisible by six also तो बेटा इसको थोड़ा सा ध्यान देना कि एक number six से तब divide होगा जब वो two और three से भी divide होगा कहने का मतलब यह है जैसे मैंने यह बोला कि four ले लिया चारू मालों ने या 14 ले लिया तो यह किस से divide हो रहा है यह two से divide होता है नहीं होता है two seven जा 14 होता है लेकि three से तो divide नहीं क्या था इन दोनों को plus करो और three की table में आ रहा है नहीं आ रहा है चेक करो तो four plus one क्या था five four plus one five होता ना तो three से divide तो होगा नहीं तो two से तो yes हो गया two से yes हो गया लेकिन three से क्या हो गया इनका sum कितना रहा है five आता है इनका sum और sum डिवाइड नहीं हो तो हम क्या करेंगे no तो यह two से divide हो लेकिन three से नहीं हो तो यह six से भी divide नहीं होगा six से का multiple नहीं होगा तो कहने का मद्दब यह है two और three दोनों का multiple होना चीए कहने जैसे एक example लेता है आप हम जैसे हमने ले लि आप कि ले लिए 5436 तो 5436 समारपा number नहीं हो तो और थ्री दोनों से होना चीए तो और थ्री दोनों से होना चीए आप यह पर लिख देते हैं यह त्री लिए समझने के लिए अगर तो और थ्री दोनों येस बोलेंगे तो six automatically divide हो जाएगा तो आपको six के लिए तो ऑब 3 से कहना था प्लास काना था तो 5 प्लस 4 प्लस 3 प्लस 6 कितना होता है 9 9 plus 3 12 12 plus 6 18 18 होते है तो यह भी क्या कर दिया यस तो automatically क्या हुआ है यह 6 से भी क्या होगा यह 8 होगा तो हम बोलेंगे कि यह 6 का भी एक है multiple है मतलब कि पूरा number 6 से क्या हो रहे है डिवाइड हो रहे है अब देखते है by 8 a number with four or more digits क्योंकि 8 का जो होता है जो भी multiple आते हो थोड़ा लंबे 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 है क्योंकि 8 बड़ा number है आपने आप में तो क्या होता है कि आपको क्या होता है यह जो डिविविल्टी रूल दे रखा है यह four digits यह उससे ज्यादा digits के लिए कैसे a number with four or more digits is divisible by eight if the number formed by the last three digits is divisible by eight जैसे मैंने एक number दे दिया है तो इसमें क्या करना आपको यह इसकी जो पूरा number बहुत बड़ा है तो इसमें बहुत जादा टाइम लग जाएगा अगर मैं चेक कर दो तो आपको क्या करना है फोर में क्या बताए था लास्ट टू डिजीट राइट हैंड साइट से फस्ट तू कंफूज नहीं होना आपको लास्ट टू कहता हूं तो आपको क्या तो फर्स्ट टू भी बोल सकते हैं किस तरब से लेकिन वह राइट हैंड साइट से होगा तो क्या लिखा हुआ है यहां पर टू अन्वर एट से डिजीबल है या नहीं है तो आपको इसमें भी क्या करना है यह जो थी डिजीट से लास्ट ट्री डिजीट जो आपकी लहां रहा हो तो आपको पूरा नंबर नहीं लेना आपको ठ्री फोर फोर नंबर ले वैसे आपका वरभश हो जाएगा मैं ऐसे कर के दिखा रहाआ हूं लेकिन cage कि अंत 2st टमीर्जर 345 टो तो आपको ऐसे नहीं करना चीए डमबोली कική 302 Arts 22 तो माइनस के थर्टी फोर में से कितना आगया तो तो एट रिजा डूंटिफू आप यहां से चेक कर सकते हैं जैसे मैं यहाला करता हो देखो एट वन जा एट थ्री में नहीं जाता जीरो लगेगा तो एट फोर जा थरी दो यह बीडिवीजिवल है तो आप डारेक्ट चेक क पूरा का पूरा नंबर भी होगा डिवाइड से तो यह अब जैसे यह 1792 तो इसमें भी आपको पूरे नंबर को डिवाइड नहीं करना आप जस्ट यह कर दिजिए यह 792 को कर लेते हैं एक बाद वर्बली करते हैं चेक एट नाइन जा 72 होता है 72 होते है 9-2 कितना होता है 7 तो यह नंबर जो भी 3 examples है यह 8 के multiple है अब देखते हैं by 9 if the sum of the digits of a number is divisible by 9 then the number itself is divisible by 9 यह 3 और 9 का जो divisible roll है यह बहुत हत्त क्या है similar है इसमें पर क्या करना पड़ता आपको जो sum है वो digits का चेक कर लेना आपको अगर sum sum 9 से divisible हो रहा है तो पूरा का पूरा number भी 9 से क्या होगा divisible होगा जैसे कुछ example ले लेते हैं 4608 यह example ले लिया हमने तो आपको क्या करना है यह digits को plus करना है जैसे 3 में करा था अपने similar है उसके जैसा क्या करना है 4 plus 6 plus 0 plus 8 6 plus 4 10 10 plus 8 18 और 9 का multiple 18 9 से divide होता है तो अगर sum 9 से divide हो रहा है तो पूरा का पूरा number भी divisible होगा तो आप yes लिखेंगे yes 4608 is divisible by 9 तो जो भी number आपको दिया जाता है उसमें क्या करना है आपको number digits को plus करना है अगर 9 से divide करना है अगर 9 से completely divide हो रहा है तो आप क्या बोलेंगे yes it is a multiple people of 9 या the given number is divisible by 9 अब by 11 यह बहुत important है आपके लिए यह आपको समझना है देखिए थोड़ा examples के अलवे से समझेंगे find the difference between the sum of the digits at odd places and the sum of digits at even places of the number if the difference is either 0 or divisible by 11 then the number is divisible by 11 है कोई बात नहीं जिसको समझनीा है वो example से सभी रिदे करना कि क्या करना को आपको आपको इब 1 number जीसे मैंने एक example लेते हैं यहां से सुरूद करते है 61809 आप यहांला करना है यहां से राइड हैंड साइट स सुरूद कर लिजिया यहां पर प्रसी आपको एक number छोड़ के का number जो मिलने आपको उन में क्या करना उनको पहले प्लस करें जैसे odd places मैं लगा one three और five है ना यहाँ याँ वण two three four five डीजिट का number है तो आपको एकरना है odd places के number को add करना है जैसे odd places पह यह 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 one place पह है यह third place प्लस प्लस एट प्लस नाइट यह दूसरे में जैसे मैं अभी समझाया था आपको क्या कर लेना है फिर एक छोड़ा फिर एक छोड़ा फिर उसके बाद आपको प्लस करें इनको प्लस करके कितना रहा है है चेक करते हैं 8 Plus 8 14 9 23 आ सब जो प्रह गया आपके अरह आपका जीरो और वन यह रह गया यह रह गया पयो अब इनको ऐसे प्लस कर ल। तो पहले सब्सक्रोट्र कि क tut तो पहले आपको क्या करना है अज और भाव, प्लस करना है पहले सब्सक्रोंक-otic प्र पहले प्लस किया वा था और जो बाद में प्लस किया वा था इसमें जो पहले तो और प्लस किया था अब आपको क्या करना है जो इनका सम आया था एक तो सम आया 23 और एक सम आया कितना वन इन दोनों को माइनस कर लेना है 23 माइनस और माइनस किसमें से करो के बड़े वाले में से आपको ऐसे जरूरी नहीं कि आपका यह जब बढ़ा गया तो आप इसमें से माइनस करेंगे यह बढ़ाया तो इसमें से माइनस करेंगे अगर इनका सम वह सुरी डिफ्रेंट डिफ्रेंट कितना रहा है 22 अगर इनका डिफ्रेंट 11 से डिवाइड होता है अगर इनका डिफ्र आपको कैसे चेक करना है। यहां से अबर लेंए यह एक छोड़के फिर यहाओ आंने सीद्वत्वत ऊब लिखे भागे अब और प्लेस तो क्या हो जाएगा आपका 8 प्लस 3 प्लस 6 प्लस 0 ये तो थाना 1 नमबर पे और ये 3rd नमबर पे 5 नमबर पे और ये 7 नमबर पे इनको प्लस कलिया 8 प्लस 3 11 11 प्लस 6 17 अब है आपका Sum of Even 9 रह गया फिर आपका 9 प्लस 1 9 प्लस 1 10 10 प्लस 1 17 अब इनको माइनस कलिया ऑड़ और 17 माइनस 17 इकल 0 तो अब इसको चेक कलिया डिवाई होते है नहीं 11 से 11 की टेबल मा आते है न 11 की टेबल मा कापे क्या होगा है यह ऐवन क bleach नंबर को प्वास करने ऑर ऑफ अनगी का निल्टीबल एकacoA होनी तो घीवन से खेंगे में थैकर देने तो प्रक्राइज रहते हैं wonder two six seven तो कितना आएगा वन प्लस 0, less 0 , plus 0 , when I have your अब जो रहे गए इवन पे कौना सा अगया यहां से चेक्कर टो कितना आ गया जाए यह फ्र्थ प्लेस पर इस इस प्लेस प्लेस पह एच डिरो प्लस एक जीरो प्लस एक जीरो कि लेबर सकते जो हो क्या होगा 112 लोगा 112 वो इस नमबर करने की पड़ी कहांब पूरा नमबर दिवाईट करने की जुरुएंट नहीं पड़ी यह पूरा नमबर करने करें हो सबसके प्लस करने से ज्यादा कर सकते हैं इनका जो difference हा रहा है सम करने के बाद वो क्या होगा अगर 11 से divisible है वहां बोल सकते हैं कि yes it is divisible by the given number is divisible by 11 by 10 if a number है 0 in the 1st place then it is divisible by 10 यह तो बहुत ही ज़्यादा easy है if a number है 0 in the 1st place then it is divisible by 10 जो यूनिट प्लेस है यहां पर 0 लगा हुआ है तो आप बूल सकते हैं कि 10 जैसे 5632 यह नहीं होगा क्योंकि वन्स प्लेस पर क्या नहीं है जीरो नहीं है तो आपको पहले divisibility rule समझने है इनको लिखने आपको इनके notes बनाने और यह आपको हमेसा याद होने चीए अगर यह एक्सराइज के जो question आपको उसके problem आई एक्सराइज को समझते है एक्सराइज 3.3 यूजिंग डिविजिवल्टी टेस्ट डिटर्माइंड बिच और फॉली नंबर्स और डिविजिबल बाई 2 3 4 5 6 8 9 10 बाई 11 यह तो बहुत अच्छा हो गया हमने अभी अभी तो सीखा होगा इसके लिए यहां पर चेह उगा थी से कीया थी से इनको प्लस करोगे तो प्रहेगी कि आएगा प्लस करोंगे इस करो वन्रें wraps नहीं नहीं होता है वहाँ होता है अगर यह डिवाइड हो रहा है आपका तो लिख होगे क्या यस फाइब से डिवीजिबिल्टी रूल का था जीरो लगा यूनिट प्लेश पे जिरो होना चीए ऐसी आपको ये पूरा टेबल क्या करना है फिल करना आपको एक भी डाउट होगा तो आपको जो अ नहीं डालना No which a gradual by फोंद के आगे आपको जो जो नंबर वर से दिव इन ले हो वम देन सर्क न आपको लिदेना स्वार्भी तरब सिर्फ कर्या ये ये दो नंबर रहें आपके unit place की तरब से 1s and 10s इन दो नंबर को चेक करना अगर यह पोर की टेबल मां आता है तो आप क्या बोलोगे कि यह डिवीजिबल इसमें इसमा को क्या करना है फिफ्टी डू को चेक कर लेने हैं फिफ्टी डू को चेक कर लेना और फिफ्टी डिवीजिबल होगा औ यहां पर 00 लिख आए 00 तो आपको एसे करना है फिर यह नहीं नहीग डाल हो गया तो उसमें लिखोगे उसमें 3 did गार चाहिए'll को दिखाओ करेंगे अब इतंग को डूसरे में क्या लिख सकते या कि इतंग रहे से क्या सब्तित क्या यह दिवाइड होगा को आपको इसमें भी जीरो सेवन टू गीवाइड कर रहें यह थ्री डीजिट को डिवाइड करें और थ्री डीजिट में कभी भी आप बहुत हैं ऐसा नमबर भी निखते आप आप कै लिखते हैं कि जीरो का फिर समय रूल नहीं रह जागए क्यों कि हम क्या कर रहें सिर्फ three digits को लेके चल लें इसम आपको कियाकरनाए 700 को चक करने हैं इसम आपको 150 को चक करने है ऐसे अब using divisibility memory nine which of the falling numbers are divisible by six इसमें क्या करना आपको six से divisible कौन कौन से number हों गे जो two और three both से वह सब्सक्राइब यह रखाना मैंने आपको यह दे क्या होगा इब क्या नमबर is divisible by two and three both then it is divided by six also तो six of से तब number डीवीजुवर हो गार्णा आपको टू और ठी दोनु बोलेंगे यश तो टू का या था यह यूनिट प्लेश पर क्या होना चीए आपका फॉर जिरो फॉर सिक्से एट होना चीए और ठीका रोल था इन सब को प्लस करके थिका मल्टीपल होना चीए तो आपको क्या करना है इन question जो आपको A और B पार्ट दे रखा है इसमें आपको एक space दे रखा है यहाँ पर सिंगल डिजिट आपको फिल करनी है और फिल इस तरह से करनी है एक तो स्मॉलेस्ट फिल करनी है स्मॉलेस्ट सिंगल डिजिट करनी है और ग्रेटेश्ट फिल करने के साथ एक और कंडिशन होनी चाहिए कि जब आप उसको फिल करो तो डिविजिविल्टी त्री जो टेस्ट है थरीका वह आपका पास होना चाहिए अब देखते हैं कैसे मैं एक एक जामपल करके दिखा रहा तो स्टार्ट करते हैं जिरो भी रखने के बाद जीरो भी रखके चेक कर सकते हैं आप आराम से क्योंकि वनसे बाद जीरो भी चेक कर लेते हैं जीरो प्लस 6 प्लस 7 प्लस 2 प्लस 4 कि सिक्स मीटिया प्लस 7 प्लस 2 प्लस 4 गोले 10 नहीं हो रहा है 6 plus 1 7 plus 7 plus 2 9 plus 4 ये 20 आगे इनका सम आप प्लस कैसे भी कर सकते हैं आप एक लाइन में भी प्लस कर सकते हैं मैंने इस दिवे में आपको ऐसे समझा दिया 20 आए इनका सम तो 20 तो 3 का multiple है यह नहीं तो ये भी no कर रहे हैं तो इसका मतलब 0 और 1 नहीं आ सकते हैं आप टू फिल कर देंगा 26724 तो तो रख देते हैं आप टू रखने के बाद क्या रहा है 267 प्लस 2 प्लस 4 अब टू रख के ट्राय क्या 6 प्लस 2 8 7 प्लस 2 9 9 प्लस 4 13 इनको प्लस करने के बाद कितना रहा है 21 और 21 किसका multiple है थरी का multiple है तो हम बोलेंगे येस तो आपको ऐसे चेक लिना एक बाद तो smallest मापको कौन से डिजीट फिल करने यह आप है smallest मापको कौन से डिजीट फिल करने है तू अब greatest की बाद आ रही है ग्रेट एश्ट मा कहा से शुरूगा प्लस कर सकते हैं चोटे चोटे गृप से डिवाइड करके 9 प्लस 6 मैंने दो कर दिया 7 प्लस चुन 9 और 15 और यह थ्री की टेबर बात है क्या 3 9 जा 27 होता है और 3 8 जा 24 होता है तो तो सिदिवाइड definitions तो यह कर देंगा इसकाई ना जा सकता है hahaha अब एड़ फुल करते हैं नो वप्लस तो eight प्लस six ए प्लस seven प्लस टो डॉट ना गल्र cathari प्लस 9 23 प्लस 4 27 27 किस से डिवाइड होता है तुछ ना आता है तो आपका ग्रेटरेश्ट नंबर क्या विद्ध करने के बाद आए था8 फिल करने के बाद आए थाफ है तुछ आपको बी सौल करने आपको पहले जीरो से फिल करके देखने है smallest numbers कि अगर आपको चेक करना है फिर आपको greatest number चेक करना है कप करेंगे आप 9 से लेके नीचे की और को आपको number जाना है और आपका कहीं न कहीं पर ऐसा हो जाएगा कि आपका जो sum करोगे आप वो 3 का multiple होगा और आप कह सकते है कि यह क्या number divisible है किस से 3 से आपको यहां पर दो पार्ट में यहां पर आपको यहां पर यहां पर दिए रहना है कोई भी सिंगल डिजिट और क्या हो से उसको जब फिल करोगे तो 11 का पास होना चाहिए उससे मदब कि 11 से divisible होना चाहिए तो पहला एक्जामपल देखते हैं जैसे 92389 यह दिर्ख है तो इसमें क्या करना आपको 11 का डिजिविवल्टी रूल क्या था और प्लेसे के नमबर दे तो उनको प्लस करने आपने 9 प्लस 3 प्लस 2 कितना होता है 14 9 प्लस 3 12 12 प्लस 2 14 और जो इवन प्लेस के नमबर को भी प्लस करने है 8 प्लस यह तो पता ही नहीं है इसके जिगए इसके जिगए प्लस करना है इसके जिगए इनको प्लस करना है इसके जिगए यह लिख है तो आप यह लिख दो इसके बाद क्या लिख है 9 तो कितना होता ह चिसको ऑसी लिए उसको कुछ आना है नमबर तो भीलाल के लिए क्या ना को बड़ा पूंबर आएगा उसके माहिफ करते हैं हॉस्की जमकिस कह Small क्यों स्कुल होना चाहिए सब्सक्राइए सेवंटीन मैंस establish हुना है 3 3 होता है 17-14 3 होता है पर होना कितना चीछ था 11 होना चीछ 11 का डिवाल्टी टेस्ट के लिए कैसा चीछ 11 का multiple होना चीछ यह हाँ पे 0 हो जाना चीछ तो difference करके अब 17-14 3 है 11 तो बन नहीं पाया तो यहाँ पर आपको क्या करने है देखो 11 का multiple बनाने के लिए इसमें कितना और add होना चीए इसमें कितना और add होना चीए इसमें 8 अगर add हो जाए तो कितना जागा 11 ना आपको 11 के nearby बनाना है तो यहाँ पर अगर मैं 8 fill कर देता हूँ अब देखेगा एक बार दुबारा से अगर मैं यहाँ पर 8 फिल कर देता हूँ तो आप देखिए अब इसका सम कितना होता है 8 प्लस 8 प्लस 9 तो इसका तो आपने कर देता है 9 प्लस 8 17 में 8 और प्लस के तो कितना होता है 25 अब 25 में से आप मैनस का लेजिए 25 मैनस 14 कितना होता है 11 आ गया और यह पक्का डी-विजिवल होगा, तो आपका नमबर कितना आ गया? फिर से सुन लीजी क्या है कि हमने, हमने पहले इनको प्लस किया, 9 plus 3 plus 2 किया कितना? दोबरा लख दिता हूँ, 9 plus 9 2, 9, 2, 3, 8, 9, हमने सबसे पहले कितना है, 9 3 और 2 को प्लस किया 9 प्लस 3 प्लस 2 को प्लस किया तो कितना आया 14 आया उसके बाद हम even number की places को करते है even places पे जो है 8 प्लस यह पता ही नहीं है बड़ी के लाज़ पर आप इसको तो difference करते होते क्या है इन दोनों को प्लस करते हैं जो बड़ा नंबर आएगा चाहिए इनका सम्झाद आता तो इसमें से माइनस कर लेते 17 माइनस 14 कितना होते है थ्री होते है लेकिन multiple किसका होना चाहिए 11 का multiple होना चाहिए 11 के अगर डिविजूल्टी टेस्ट को पास कराने त आप खुद का multiple है तो जब भी आपको ऐसे नंबर मनेंगे तो आपको यह इस वे से आपको solve कर लें अब कुछ है नंबर बी पार्ट आपका बी पार्ट को भी solve करते है तो आपको अच्छे से और समझ माँ जागा एट नाइन फोर एट फोर यह लिखा हो है अब देखिए य एट फ्लस नाइन फ्लस एट ख्लस एट प्लस एट फॉर्स नाइन फ्लस एट तो कितना आगया है इसा किटना मद से और गयारें करें 250 आपको हहto छोग刑 वैंट यह अगया ने तो तो क्योंगmy तो किपटींटन था ने होता है आंगया तो सेवंटीन है कितना ज्ञाद है कितना जब मेसे लिए ग्रम से कितना ज्याद है तो इस तरह से आप क्या करोगे यहां पर क्या अंसर आएगा आपका इसको फिल करने के बाद क्या हो जाएगा आपका 11 का डिविल्टी टेस्ट पास करे रहा है थैंक्यू स्टुडेंट